हेलो गाईज, गूड इवनिंग, वेलकम टो यू इंगलिश बित प्रमोत कुमार, गाईज, टूड़े वी डिसकस अबाउट डिग्री, फ्रेंड्स, डिग्री पर इस शेकेंड लेक्चर है मेरा, जिन बच्चों ने फर्स्ट लेक्चर नहीं वाच किया है, वो प्लैलिस्ट में जाएंगे, फर्स्ट लेक्चर वाच करेंगे, आप्टर डैट, शेकेंड लेक्चर वाच करना है, नहीं तो फिर आपके समझ में डिग्री नहीं आएंगी, बहुत अच्छे से मैंने समझाया है, और फ्रेंड्स, आज का जो लेक्चर रहेगा, डिग्री पर लास्ट लेक्चर रहेगा, यदि आप इस वीडियो को पैसेनली पूर्बक वाच करते हैं, अटेंड करते हैं क्लास को, वीडियो कुष्ट किप नहीं करते हैं, तो चाहे आप इंटरमीडियेट में हो, या फिर आप कोई भी कमपटिशन का एक्जाम देने जा रहे हो, जहां पर आपके सिलेबस में डि डिगरी है, डिगरी से क्वेशन पूछे जाने हैं, तो इस लेक्चर को देखने के बाद, आपका जो डिगरी से सम्मंधित क्वेशन आएगा, वो रॉंग नहीं होगा, आप बहुत आसानी से उसे कर ले जाएंगे, और फ्रेंट्स, यह क्लास आपको अच्छी लगे, तो क्लास को सेर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक और कमेंट करें, चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं, फ्रेंट्स, जैसा कि मैंने बताया था, कि डिगरी के टाइप्स, यदि आप से कोई डिगरी का टाइप्स सूचेगा, तब डिगरी के टाइप्स थ्री बताएंगे, थिरी टाइप्स डिग्री होती है नमबर वन पॉजटिव डिग्री नमबर टू कमप्रेटिव डिग्री नमबर थिरी शुपरलेटिव डिग्री बासमद में आई नमबर वन क्या हो जाएगी पॉजटिव डिग्री नमबर टू कमप्रेटिव डिग्री नम्मर थरी शुपरलेट्यू डिग्री Friends कैसे पहचानेंगे कि ये पॉज्ट्यू डिग्री है कि कमप्रेट्यू डिग्री है या फिर शुपरलेट्यू डिग्री है ध्यान देजी पॉज्ट्यू डिग्री में Eyes Adjective Eyes Eyes, Adjective Eyes या फिर So Eyes का कमप्रेजन होता है या तो आपको संटेज में Eyes, Eyes मिलेगा या फिर संटेज में So Eyes मिलेगा तो आपको पहचान लेना है कि पॉज्ट्यू डिग्री है जब एक्जाम में आप जाएंगे ये फाइंड आउट डिग्री करना है डिग्री ढूरना है कौन सी डिग्री है तो सिंपल सी बात आप क्याद रखेंगे संटेंस में आपको Eyes Eyes मिल जाए या फिर So Eyes मिल जाए ओके तो कौन सी डिग्री होगी Positive डिग्री होगी कौन सी डिग्री होगी Positive डिग्री कैसे पहचानेंगे संटेंस में Eyes Eyes मिलेगा या फिर Comprehend So Eyes पर आधारित होगा ओके चलिए Comprehendive डिग्री कैसे पहचानेंगे आपको ध्यान देना है प्री बच्चों Ejective में ER लगा हो Ejective में क्या लगा हो ER फिर Than Any Other Than Any Other Ejective में क्या लगा हो ER कुछ ऐसे Ejective होते हैं जिसमें ER नहीं लगता है तो आपको क्या मिलेगा More मिलेगा क्या मिलेगा More कोई भी संटेंस आप उठा लीजे जिस आपको संटेंस में More मिल जाए उसके बाद Than Any Other More than मिले या फिर Ejective में ER जैसे Wise Wiser नहीं Wiser लगा है तो More Wise Friends आपको क्या ध्यान रखना है कि More मिलेगा Than Any Other या संटेंस में लगा है तो आपकी कंपरेटिव डिगरी होगी या फिर Ejective में ER लगा होगा अभी Friends आपके हैं अभी Friends आपके हैं सब किलियर हो जाएंगे आप लेक्चर को सुनते जाएए तीसी डिगरी कंपरेटिव डिगरी है सुपर लेक्टिव डिगरी में आपको ध्यान रखना है या फिर संटेंस में Most का प्रियोग होगा Most या फिर Ejective में EST लगा हो क्या लगा होगा EST या फिर Ejective में क्या होगा Most यूज होगा Ejective से पहले क्या यूज होगा Most या फिर Ejective में क्या लगा होगा EST लगा होगा तो आपको सुपर लेक्टिव डिगरी पहचान लेना वन आप दा मोस्ट या दा मोस्ट एक बात और ध्यान देना है कि एजेक्टिव से पहले आर्टिकल दा आपको मिलेगा क्लास को आप वाच करिए और मैं आप लोगों से प्रोमिस कर रहा हूँ कि इस क्लास को देखने के बाद आपके डिगरी की जितने डाउट्स हैं सब किलियर हो जाएंगे चलिए एक्जाम्पल देखते हैं ध्यान दीजिए क्या लिखा है लिखा है अगर आप से कोई पूछ लिए कौन सी डिगरी है तो अभी भी मैंने बताया था यदि कॉम्प्रीजन आइज आइज पर आधारित है तो पॉस्ट्यू डिगरी होगी तो फिर कॉम्प्रीजन आइज आइज पर आधारित है तो पॉस्ट्यू डिगरी होगी तो फिर कॉमसी डिगरी होगी पॉस्ट्यू डिगरी होगी संटियंस में आइज आइज लगा है पॉस्ट्यू डिगरी है शो आइज लगा है पॉस्ट्यू डिगरी है ओके और क्या ध्यान रखना जब कंप्रिजन दो के बीच हो किसके बीच हो दो के बीच तब एनी अधर का यूज नहीं किया जाता है एनी अधर का यूज कहां पर होगा जब कंप्रिजन दो से ज्यादा के बीच हो दो से ज्यादा के बीच हो यहां ध्यान दीजिए, merit का compression किया गए आगरा से यहां पर कोई दूसरा सहर नहीं है एक तरब merit है और दूसरे तरब क्या है? आगरा है तो यह positive degree है, कोई आप से पूझे लिए कौन सी degree है, तो positive degree है comparative degree बनेगी ध्यान रखिए, जब 2 के बीच दो के मध्य कंप्रिजन होता है तो उस संटेंस की सुपरलेट्यू डिगरी नहीं बनती है क्या कहा हमेने जब कंप्रिजन दो के बीच हो दो के मध्य हो तब सुपरलेट्यू डिगरी नहीं बनती है चलिए कंप्रेट्यू डिगरी कैसे बनेगी आगरा merit की जगा पर आ जाएगा आगरा is ध्यान रखना है कि जब compression जब word होते हैं इनका जब place change होता है तो इनके साथ word भी change हो जाती है लेकिन यहाँ पर आगरा भी singular है merit भी singular है इसलिए is का is ही रहेगा ध्यान दीजिए मैंने क्या कहा adjective में er लगा होगा तो आगरा is big का हो गया bigger than merit यहाँ पर any other use आप नहीं करेंगे any other का use नहीं करेंगे क्योंकि compression दो के वीच है number one आगरा number two merit ओके तो sentence simple सा बन जाएगा आगरा is bigger than merit आगरा is bigger than merit er लगा होगा दैन लगा होगा comparative degree होगी कौँसी degree होगी comparative यहाँ cd का मतलब है comparative degree बास समझ में आई next चलिए honesty is the best policy honesty honesty is the best policy पहले इसकी positive degree बनाईए तक हज़िक no other policy is best का हम क्या कर देंगे good positive degree में best का क्या हो जाएगा good हो जाएगा no other policy is I is good I is honesty no other policy is I is good I is honesty इसके cd देख लिजिए honesty is better than friends good का जो comparative degree होता है better होता है और superlative best होता है superlative best होता है sentence क्या बन गया honesty is better than any other policy honesty is better than any other policy समझ में आया next important sentence है friends अभी ये इन एक्जाम्पल को आप कर लीजिए हो सकता है आपके एक्जाम में same to same sentence देखने को मिले चलिए the air of hills पहाडियों की हवा is cooler than ठंडी होती है आप दा lowlands निचली अस्थानों की अपेच्छा पहाडियों की हवा जो होती है निचली अस्थानों की अपेच्छा ठंडी होती है तो यहाँ पर comparison जो किया गया है वायू का किया गया है ओके comparison दो के मद्ध है क्या है hill और lowlands air of lowlands, the air of lowlands is not eyes, cool eyes, that of hills, the air of lowlands is not eyes, good eyes, that of hills, confusion दूर हुआ, समझ में आया, क्या, एक्य, बेरी गुड, शलिए, मुंबाई is the biggest city in India, पहले हैं कि पॉस्टि डीघरी बनाईए, नौ अधर ओके चाहें आप 9 अधर से बना लिए चाहें बेरीफियू से बना लिए पॉस्ट्टिव डिग्री दो प्रकार से बन जाएगी जब कंप्रीजन ज्यादा के बीच होगा तो आप पॉस्टिव डिग्री नो अध़र और से भी बना सकते हैं बेरी फ्यू आयवाद समझ में क्योंकि यहाँ पर मुंबई की तुलना कर दीगे इंडिया की सहरों से तो इंडिया में कोई मुंबई एक एक छहर थोड़े हैं भहुत से सहर हैं ध्यान दीजे कैसे सेंटेंस बनेगा नो अदर सिटी इन इंडिया अब बेरी फ्यू से बनाते हैं तो क्या परिवर्तन आएगा ध्यान दीजे बेरी फ्यू सिटीज जब बेरी फ्यू से बनाएंगे तो जो भी आपका नाउन या प्रोनाउन आएगा वो प्लूरल आएगा जब नाउन प्रोनाउन प्लूरल हो जाएगा तो वर्ब भी कैसी हो जाएगी प्लूरल हो जाएगी बेरी फ्यू सिटीज इन इंडिया और आज बीग आज मुंबई बेरी फ्यू सिटीज इन इंडिया और आज बीग आज मुंबई समझ में आया next कानपूर इस दा बिगेश्ट सिटी इन इउपी पहले इसकी पॉझ्टिव डिग्री पूझाया ज़र पॉझ्टिव डिग्री आप बनाएए तो नो अधर सिटी इन इउपी यहां सजाएगा फ्रेंट्स शिटी से पहले नो अधर लगाएंगे फिर city in UP तो no other city in UP is eyes, big eyes कानपुर no other city in UP eyes, big eyes कानपुर positive degree हो गई comparative degrees की देखते हैं कानपुर is मैंने क्या कहा था कि adjective में क्या लगाना है er यूज करेंगे कानपुर is bigger than any other कानपुर is bigger than any other city in UP ओके समझ में आ रहा है next बिहार is hotter than असम, द्यान दीजी इसकी superlative degree आपसे कोई बनाने को कहे तो इसकी superlative degree नहीं बनेगी क्यों नहीं बनेगी मेरी बात याद रखेगा क्योंकि यहाँ पर compression जो है दो के मद्ध है बिहार का compression असम से किया गया है यहाँ पर कोई दूसरा प्रदेश नहीं है एक तरफ बिहार है दूसरी तरफ क्या है असम है यहनी compression किसके मद्ध है दो के मद्ध जब compression दो के मद्ध होगा तो उसकी superlative degree नहीं बनती है कहीं पर नोट कर लीजिए आप लोग इस point को समझ में आ रहा है यदि फ्रेंड समझ में आ रहा है तो like, comment जरूर करिएगा आप लोग मेरा support करते रहें इसी तरह मैं आपको grammar फिर आप cost permanently provide कराता रहूँगा I promise you चलिए sentence मना लेते हैं a sum is not I is heart, I is be hard a sum is not I is heart, I is be hard जब compression दू के मद्ध होगा तब ये जो noun आएंगे इनका स्थान बदल जाएगा जो सुरुवात में लिखा होगा वो लास्ट में हो जाएगा और जो लास्ट में लिखा होगा वही सुरुवात में आ जाएगा ओके चलिए a sum is not I is heart, I is be hard समझ में आ रहा है ओके नेक्स्ट no other flower is so sweet as the rose no other flower is so sweet as the rose चलिए इसकी पहले आप c d बना लीजी comparative degree बनाईए फिर उसके बाद आपको क्या बनाना है p d मतलब positive degree बनाना है तो पहले जो मैंने बनाया है c d है तो क्या हो जाएगा the rose the rose is sweet का फ्रेंट हो जाएगा sweeter than the rose is sweeter than any other flower इसमें any other का प्रियोज होगा क्योंकि रोज की जो तुलना की गई है गुलाब की जो तुलना की गई है सभी फूलों से की गई है फ्रेंट्स आप लोग जानते हैं कि कितने फूल है तो रोज की तुलना सभी फूलों से की गई है इस तभी flower से की गई है इसलिए हाँ पर than any other का use होगा the rose is sweeter than any other flower चलिए positive degree ये भी है और positive की दूसरी हम बना लेते हैं very few flowers are as sweet as the rose friends की super little degree भी बन जाएगी कैसे बनेगी ध्यान दीजिए the rose the rose is the sweetest the rose is the sweetest flower friends ऐसे भी बना सकते हैं the rose is one of the sweetest flower ए भी सही है और ये भी sentence आपका सही है कुश्चन नमबर 7 तक मैंने देख लिया था लेक्चन नमबर 1 में चलिए आपका रिवीजन हो गया he is as cleaver as a fox he is as cleaver as a fox यानि he की तुलना की गई fox से की गई है friend इसकी सुपरलेट्व डिगरी नहीं बनेगी मैंने क्या खा जब compression दो के मद्ध हो तो positive से comparative comparative से positive दो ही डिगरी बनेगी a fox is more clever than a fox is more clever than him यह यह ही इस ओके नेक्स्ट समझ में आया एफ हॉक्स एज नहीं किया मैंने यह यह यूज नहीं किया मैंने मोर यूज कर दिया वही बात नहीं don't worry a fox is more clever than him okay next important sentence है friends note करते रहिएगा आपको exam में benefit अवस्य मिलेगा चलिए friends इसकी भी superlative degree नहीं बनेगी क्यों नहीं बनेगी क्योंकि gold का compression किया गया है silver से किसे compression किया गया है silver से compression दो के मद्ध हो तो superlative degree नहीं बनती है अग्दो के मद्ध compression होगा तो क्या जो दो object आते इनकी तुलना की जाती है उनके अस्थान बदल जाते है ओके change of place gold की जगब हो जाएगा silver is not friends positive degree में positive degree जो होते है negative में बनती है negative sentence silver is not as precious as gold silver is not as precious as gold silver is not as precious as gold trains run faster than the cars यहां पर भी trains की compression की गई है cars से ओके superlative degree नहीं बनेगी चलिए positive degree बना लेते हैं the cars do not friends sentence जो है present indefinite tense में है जब positive degree जब बनाएंगे तो not singular तो लगेगा नहीं तो present indefinite tense negative sentence में जाएंगे तो आपकी काउंसी वर्भ होती है does not और do not singular के साथ does not और बाके तो आप जानते हैं plural के साथ do not यहां पर cars ज्यादा है यहां do not यूज़ करेंगी the cars do not run as fast as the train यह से लगेगा आपर trains the cars do not run as fast as the train ऑके अजय लिए समझ में आ रहा है next अजय शिलवर इज नाट as strong as iron यह आप से पूछ लिए कांसी डिगरी का नाम बताईए तो क्या आप लोग जबाब करेंगे कि आएज आएज लगा हो या फिर so as हो क्या हो so as ओके पॉस्ट्यू डिगरी होते हैं चलिए सिलवर का कंप्रिजन किया गया है iron से किस से किया गया है iron से शिलवर का कंप्रिजन किस से किया गया है iron से चलिए बनाएए तो iron is stronger than ुइस यानि silver की जगब क्या हो गया iron strong में er लग गया stronger हो गया then silver ध्यान रखना है जब comparison दू के मद्ध होगा तब any other का use नहीं किया जाएगा any other का use नहीं किया जाएगा कब जब comparison किस के मद्ध होगा दो के मद्ध comparison means तुलना next next चली गांधी जी was one of the greatest leaders of the world आपको ध्यान रखना है एक concept में आपको बता दे नहीं हो सकता आपकी error mistake में पूँच लिया जाए कि जब भी one आफ दा जब one आफ दा फिर adjective फिर क्या हो adjective हो प्लस उसके बाद जो noun आएगा वो कैसा noun रहेगा plural रहेगा ओके चली कौँ सी डिग्री है ये शुपर लेट्यू डिग्री है कौँ सी डिग्री है सुपर लेट्यू क्योंकि मैंने बताया था adjective में EST लगा हो और उसके पहले article दा यूज होगा चलिए CD बनाएंगे तो गांधी जी इज ग्रेट में ER लगेगा तो होजाए greater और यहां गांधी जी की तुलना पूरे वर्ल्ड से की गई है तो यहां पर than any other यूज होगा गांधी जी इज greater than any other leader of the world any other leader of the world चलिए positive degree देख लेते हैं no other leader of the world no other leader of the world is as great as गांधी जी no other leader of the world is as great as गांधी जी very few से बन सकता है कैसे बनेगा post degree बेरी very few लीडर जब बेरी फ्यू से बनेगा तो noun कैसा रहेगा plural रहेगा बेरी फ्यू लीडर्स आफ दा फ्यू आफ दा वर्ल्ड आफ दा वर्ल्ड आफ दा वर्ल्ड आर अब इज का क्या हो जाएगा आर आइज ग्रेट आइज गांधी जी आइज ग्रेट आइज गांधी जी ओके नेक्स्ट हर यंगर ब्रदर हर यंगर ब्रदर is not फ्रेंड्स यहाँ पर मिश्टेक है तो सो लगेगा तो आइज लगेगा हर यंगर ब्रदर is not सो इंटेलिजेंट आइज सी इज इसकी सीडि बनाईए इसकी भी सुपर लेटुड इज नहीं बनेगी क्यों नहीं बनेगी क्योंकि उसकी तुलना उसके भाई से की गई है शी इज मोर शी इज मोर इंटेलिजेंट दैन दैन नहीं होगा क्या होगा दैन क्या होगा दैन टाइपिंग मिस्टेक है सोरी फर दाइट सी इज मोर इंटेलिजेंट दैन हर यंगर ब्रदर ओके नेक्स्ट लास्ट संटेंस है चलिए तीस मिनट के लेक्चर में मैंने आप लोगों की डिगरी समाप्ट कर दी डिगरी से सम्मंदित नो प्राबलम सही से दो तीन बार आप देख लीजे जम्मू इस नाट जम्मू इस नाट शो हाट ऐस डेली यहनि जम्मू की तुलना की गई है दिल्ली से चलिए तो कैसे बनेगा पॉस्ट्यू डिगरी ने पॉस्ट्यू तो है इसकी कमप्रेट्यू डिगरी बनाए तो क्या हो जाएगी दिल्ली D, E, L, H, I, Delhi Is होट में जब E, R लगाएंगे तो डबल टी हो जाएगा होटर दैन जम्मू ओके समझ में आई बात क्या हमने सीखा द्यान दीजी हमने क्या सीखा Degree के Types Theory, Types OK कौन-कौन सी Positive Degree Comprehitive Degree psychiatric Ewear OK कैसे आप पहचानेगे जाएगे यज़े Multiple Choice Question आ रहा है कमप्रेशन में आप जा रहे हैं तो कैसे पहचाने की कौँ सी डिग्री है देख लीजी यदि पोज्ट्ट्व डिग्री होगी तो सो आईज आपको जरूर मिलेगा संटेंस में यदि सो आज नहीं मिल रहा है तो आपको आईज आईज मिलेगा ओके यदि कमप्रेशन डिग्री है तो आजएक्ट्व के पहले मौर मिलेगा क्या मिलेगा मौर यदि मौर नहीं मिलेगा तो आजएक्ट्व में क्या लगा होगा ए आर फिर क्या मिलेगा दैन अधर दैन लगा होगा और कमप्रेशन ज्यादा के मद होगा तो एनि अधर भी होगा एनि अधर भी होगा ओके शुपर लेट्व कैसे पहचानेंगे शुपर लेट्व दिग्री है तो एजेक्ट्व से पहले दायूज होगा ओके मोस्ट मिल सकता है या फिर एजेक्ट्व में ईएश्टी लगा मिल सकता है इएश्टी वो सुपर लेट्व डिग्री होगी प्यारे बच्चों उम्मीद करते हैं क्लास आपको पसंद आई होगी आपके doubts किलियर हो गए होंगे वह बच्चे जो intermediate का exam देने जा रहे हैं इस class को दो से तीन बार देख ले degree से सम्मंधि संटेंस आना है तो आना है board exam में आएगा तो दो नंबर का sentence आएगा ये degree आप देख लेते हैं दो नंबर आपके कहीं जाने वाले नहीं हैं अगर लेक्चर अच्छा लगा है तो like करें शेयर करें thank you for watching